नमस्कार, FOCUS Haryana की खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभितोष सिंह। आज हम आपको बताएंगे आखिर हरियाणा के कुछ इलाकों में लड़कों को क्यों नहीं मिलती दुल्हन। बहू चाहिए लेकिन बेटी नहीं, सुनकर आपको अटपटा जरूर लग रहा होगा, लेकिन ये सच है और ये सोच है हरियाणा के कुछ इलाके के लोगों की। सूबे में जब लड़कियों की कमी खली तो हरियाणा के कुछ इलाके के इन लोगों ने इसका जुगाड़ कुछ यूं ढूंढा कि अपने छोरों के लिए दूसरे प्रदेशों से बहुएं खरीद कर लाने लगे। इससे भी ज्यादा शर्मनाक तो यह है कि ज्यादातर बहुएं खरीद फरोख्त करके लाई जा रही हैं। यह हरियाणा की एक तस्वीर है जहां विडंबना यह है कि बहू खरीद लेंगे लेकिन बेटी को जन्म नहीं लेने देंगे। Haryana देश का एक ऐसा राज्य जिसके माथे पर लड़कियों के कम लिंगानुपात को लेकर एक कलंक है। यह एक ऐसा कलंक है जो हरियाणा को शर्म के सागर में डुबोने के लिए काफी है। लिंगानुपात का निचला स्तर हरियाणा की सभी खूबियों पर पर्दा डाल देता है। हरियाणा में लिंगानुपात एक हजार पुरुषों पर आठ सौ सतहत्तर महिलाएं। यह शर्मनाक आंकड़ा यह बताने के लिए काफी है कि सूबे में बेटियों का काल है और इस हद तक कि सूबे में बेटों की शादी के लिए लड़कियों को दूसरे राज्यों से लाया जाता है और अपने छोरों के लिए बहुओं को लाने का जुगाड़ हरियाणा के लोग कैसे करते हैं, इसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। शादी के लिए बहुएं देश के पूर्वी और दक्षिणी राज्यों से पैसे के बल पर लाई जा रही हैं, जो यकीनन सभ्य समाज के दावे को खोखला साबित करती हैं। सवाल यह है कि यह किस सोच का परिचायक है कि अपनी बेटियों को जन्म लेने ही नहीं देंगे, उसे कोख में ही मार देंगे और जब अपने बेटों के लिए बहू न मिले तो दूसरे राज्यों की लड़की का सौदा कर लेंगे। सभ्य समाज की यह बेहद शर्मनाक तस्वीर है। आज हम इसी सच की तहकीकात करेंगे, इस सच से पर्दा उठाएंगे और ये पता लगाने की कोशिश करेंगे कि आखिर मिलेनियम सिटी वाले सूबे में बेटियों का यह हश्र क्यों है, कहां गई हरियाणा की बेटियां और क्या है दूसरे राज्यों से बहुएं लाने और बहुएं खरीदने का सच। अनुज नरवाल की रिपोर्ट।
चलिए अब आपको बताते हैं कि जब सूबे में बेटियां ही नहीं हैं तो कैसे होती है हरियाणा के बेटों की शादी। एक सामाजिक संस्थान ने इस सच को उजागर करने के लिए जो सर्वे करवाया है वो चौंकाने वाला है। सर्वे में हरियाणा के पांच जिलों को चुना गया और यहां के गांव के दस हजार एक सौ नब्बे घरों में सर्वे करवाया गया, जिनमें महेंद्रगढ़, सिरसा, करनाल, सोनीपत और मेवात जिले शामिल हैं। इस सर्वे के अनुसार अगर शादियों की बात की जाए तो केवल छियालीस दशमलव पांच प्रतिशत बहुएं ही हरियाणा से ताल्लुक रखती हैं और दूसरे प्रदेशों से बहुओं का आंकड़ा भी चौंकाने वाला है। दूसरे राज्य से लाई गई बहुओं का प्रतिशत, राज्य बंगाल बहुओं का प्रतिशत छियालीस दशमलव पांच फीसद, बिहार बहुओं का प्रतिशत आठ दशमलव सात फीसदी, आंध्र प्रदेश पांच दशमलव चार फीसदी बहुएं, आसाम से चार दशमलव आठ फीसदी बहुएं, उत्तर प्रदेश से चार दशमलव पांच फीसदी बहुएं, हिमाचल प्रदेश से साढ़े तीन फीसदी बहुएं, राजस्थान से तीन दशमलव दो फीसदी बहुएं और अन्य प्रदेशों से नौ दशमलव दो प्रतिशत बहुएं। चलिए अब आपको बताते हैं कि दूसरे प्रदेश से आई बहुओं की पारिवारिक स्थिति क्या रही है। बहुओं के मायके के आर्थिक हालात की बात की जाए तो पैंसठ फीसदी लड़कियां गरीब परिवारों से संबंध रखती हैं। बाकी बचे पैंतीस प्रतिशत में से तेरह दशमलव नौ प्रतिशत बहुओं का परिवार मध्यम है और इक्कीस प्रतिशत बहुओं की पृष्ठभूमि धनी परिवार की है। दोबारा विवाह के मामले भी आए सामने। हरियाणा के पांच जिलों के दस हजार एक सौ नब्बे घरों में करवाए गए इस सर्वे में पाया गया कि उन्यासी दशमलव दो प्रतिशत लोगों ने अपनी पहली पत्नी के मरने के बाद दोबारा शादियां करवाई हैं, ताकि तेरह दशमलव दो प्रतिशत मामलों में पहली बीवी से बच्चे न होने पर दूसरी शादी करवाई गई। तलाक के बाद एक दशमलव नौ प्रतिशत मामले दूसरी शादी के भी सामने आए हैं। अब सवाल यह भी है कि दूसरे प्रदेशों की बेटियों से शादी करवाने वाले बिचौलिए कौन होते हैं। इस सर्वे में दुल्हनों को लाने के लिए बिचौलियों के बारे में भी जानने की कोशिश की गई। हरियाणा के इन पांच जिलों के दस हजार एक सौ नब्बे घरों में दूसरे प्रदेशों की बहुएं लाने के लिए नब्बे प्रतिशत लड़की के परिवार और रिश्तेदार बिचौले की भूमिका निभाते हैं।
हमने पांच हरियाणा के पांच जिलों का सर्वे करवाया, जिसमें से महेंद्रगढ़ एक जिला है, मेवात एक जिला है, सोनीपत, करनाल, सिरसा। हमने पूरा सेंट्रलाइज किया पॉपुलेशन को, उसके आधार पर हमने गांव, शहर, हमारे ये शहर चुने, उसके आधार पर हमने गांव चुने। जो कम संख्या के गांव थे वो हमने बाईस गांव एक जिले के लिए, जो ज्यादा बड़े गांव थे वो सोलह हमने एक जिले के लिए, उसके आधार पर हमने सर्वे करवाया। दस हजार एक सौ नब्बे घरों का घरों का सर्वे करवाया, जिसमें कुल पॉपुलेशन हमारे छप्पन हजार पाँच सौ बीस लोगों का हमने डायरेक्ट इंटरव्यू किया है। उसके आधार पर हमें जो फाइंडिंग्स हमारी आई हैं उसके आधार पर आई कि हरियाणा में महिलाओं की जो संख्या है वो कम होने की वजह से बहुत सारी थ्री पॉइंट One two percent rural area में लड़कियां बाहर से आ गई हैं। अभी भी अनमैरिड बहुत हैं, लेकिन इतनी परसेंटेज बढ़ते बढ़ते हम कहाँ जा रहे हैं, उसके आधार पर हमने ये सर्वे किया था।
चाहे आपसी समझ से खरीद फरोख्त करके या जबरन हो रही शादियां कितनी सफल होती हैं। और सवाल यह भी है कि दूसरे प्रदेशों से शादी करके लड़कियां क्यों लाई जा रही हैं। जानकारों की माने तो प्रदेश में लड़कियों की संख्या कम होने के कारण दूसरे प्रदेशों की ओर बहुओं के लिए ताकना पड़ रहा है। दिन ब दिन भ्रूण हत्या के मामले बढ़ रहे हैं। यही वजह है कि महिलाओं की सुरक्षा का मुद्दा सबसे अहम है। सरकार महिलाओं को सुरक्षा देने में फेल रही है।
ये हमें मानना पड़ेगा कि जहां आर्थिक रूप से कमजोर लोग होते हैं वहीं से खरीद भी शुरू होती है। हरियाणा में त्रिपुरा से बहुत महिलाएं आई हैं, वेस्ट बंगाल से बहुत महिलाएं आई हैं, हैदराबाद से आई हैं, आसाम से आई हैं, बहुत सारे, उसके अलावा यूपी से भी आई हैं, बिहार से भी आई हैं। लगभग अलग अलग इक्कीस स्टेटों से हरियाणा में महिलाएं आई। देखिए, मुख्य कारण तो एक तो पुरुष प्रधान समाज यहाँ शुरू से रहा है और उसके बावजूद भी यहाँ का फिजिक का एक कहते हैं कि कम है, एक इम्पोर्टेंस ऑफ जो गर्ल्स है वो वीक है, क्योंकि सेफ नहीं फील करती हैं महिलाएं, यहाँ सुरक्षित महसूस नहीं करती, क्योंकि एग्रीकल्चर का यहाँ पर हर बात में एग्रीकल्चर पर ही हमारा प्रदेश डिपेंड करता है। एग्रीकल्चर में महिला घर में रहती है, पुरुष बाहर खेत में काम तो खेत में महिला करती है, लेकिन जब फसल आती है तो फसल को बेचने के लिए सिर्फ पुरुष जाता है, महिला की उसमें कोई भागीदारी नहीं है। आप जब भी गांव क्षेत्र में जाएंगे, गांव में महिलाओं को आर्थिक रूप से कमजोर है, क्योंकि उनको पैसे मांगने पड़ते हैं पुरुषों से। अगर अपने लिए भी कुछ खरीदना है तो भी पुरुषों से उनको पैसे मांगने पड़ेंगे। आर्थिक रूप से कमजोर होने की वजह से वो लड़कियों को ज्यादा सुरक्षित नहीं कर पाती हैं, उनकी भी इच्छाएं पूरी नहीं कर पाती हैं। जैसे शिक्षा के मामले में आज तो हम बहुत अभी आगे बढ़ रहे हैं, हमारा समाज आगे बढ़ रहा है, लेकिन फिर भी ग्रामीण क्षेत्र में अगर शिक्षा लड़की ही कमजोर रहेगी, क्योंकि दूर नहीं भेजेंगे, पैसा खर्चा नहीं करना चाहते, क्योंकि हमें शादी करके दूसरा धन है, पराया धन हम लोग लड़की को मानते हैं। जब माँ खुद से सेटिस्फाइड नहीं है, वो खुद दूसरे पर डिपेंड करती है आर्थिक रूप से, तो बेटी को वो मुझे नहीं लगता कि वो संरक्षित कर पाती है। इस वजह से ये भी एक मानसिकता है।
आधी दुनिया कहलाने वाली औरतें आज यहां बेटी क्यों पैदा नहीं करना चाहती? सवाल यह है कि जुगाड़ से अपने बेटे के लिए बहू का इंतजाम तो किया जा सकता है, लेकिन बेटे की कलाई पर राखी बांधने के लिए बहन का होना क्या जरूरी नहीं? क्या बहुएं दूसरे प्रदेशों से लाई जा रही हैं? क्या है इसके कारण? क्या होगा आगे आने वाली पीढ़ियों में इसका असर? ऐसे कई सवाल हैं जिसका जवाब हमें और आपको ही तलाशना होगा। FOCUS Haryana के लिए अनुज नरवाल की रिपोर्ट।
जो तस्वीर आपने अभी तक देखी उसके बाद कई सवाल उभरते हैं। सवाल ये कि दूसरे राज्यों की लड़कियां क्या गरीबी के चलते शादी करने के लिए मजबूर होती हैं? कहीं उन्हें पैसों के बल पर विवश तो नहीं किया जाता? ऐसी लड़कियां क्या शादी के बाद खुश हैं? शादी के लिए लड़कियों की खरीद फरोख्त करना कितना जायज है? कैसी स्थिति है दूसरे राज्यों से आई बहुओं की? क्या वो यहां की परिस्थितियों, यहां के परिवेश में ढल गई हैं? क्या वो मजबूरी का शिकार हैं? हमने जब इन बहुओं से जानना चाहा तो पता चला कि पूर्वी और दक्षिणी राज्यों से हरियाणा में दुल्हन बनकर आने वाली लड़कियों को काफी रास आ रही है हरियाणा की संस्कृति और यहाँ का रहन सहन। इनमें से कुछ लड़कियां तो बाकायदा शादी करके आई हैं तो कुछ खरीद फरोख्त करके लाई गई हैं। हालांकि खरीद फरोख्त को लेकर भी कैमरे पर बोलने के लिए कोई तैयार नहीं हुआ।
मेरी पतिदेव भी बहुत अच्छी है, मेरे देवर जी भी बहुत अच्छी है, मेरे अंकल जी बहुत अच्छे हैं, आंटी जी बहुत अच्छे हैं।
हम्म हम्म। जो आपके वहाँ खाने में क्या बनाते थे आप वहाँ पे?
और कौन बंगाल चावल।
हाँ हाँ। यहाँ बनते हैं?
हाँ।
खिलाते हो आप इनको?
हाँ।
पुलाव वलाव बनाते हो आप?
ना।
हम्म हम्म हम्म। तो यहाँ पसंद करते हैं चावल वावल?
हाँ, पसंद करते हैं।
हम्म हम्म। ठीक है।
अच्छा ये बताओ, आप इतनी दूर है, क्या कारण क्या है आपको मतलब यहाँ शादी?
वहाँ पे गरीबी है क्या है कहाँ का?
हाँ, गरीब है, मेरे पापा मम्मी गरीब है।
हम्म
मेरे पापा मम्मी का ज़्यादा नहीं।
उसी तरह हरियाणा का शायद ही कोई ऐसा गांव होगा जहां बहुओं को खरीद कर या दूसरे सूबों से नहीं लाया गया होगा। पश्चिम बंगाल से कई बहुओं से पूछा गया तो उन्होंने बताया कि शुरू शुरू में तो उन्हें भाषा और खान पान संबंधी दिक्कतें आईं, क्योंकि बंगाल में चावल मुख्य भोजन होता है जबकि हरियाणा में कभी कभार ही इसका इस्तेमाल होता है।
हम्म, भाषा में कोई दिक्कत नहीं समझने में?
नहीं नहीं, पहला होता वो है था थोड़ी बहुत है, ये ठीक है।
हम्म हम्म हम्म। क्या कैसी दिक्कत होती पहले?
पहला भाषा में कुछ समझ में नहीं आते थे, कोई बोलते थे ऐसा लगती थे झगड़ा हो रहा है यहाँ पे, लेकिन अभी सब ठीक है।
अच्छा। अच्छा, आप हरियाणा में बोलते हो?
हाँ, बोलती हूँ फिर ज़्यादा नहीं आते, थोड़ी बहुत बोल लेती हूँ।
अच्छा, और खाने पीने में किस तरीके से रहता है फिर?
खाने पीने में ठीक है, जैसे यहाँ पे सब रोटी खाती है वहाँ पे चावल, लेकिन फिर यहाँ पे ही रोटी भी खा लेती हूँ और चावल भी, दोनों ही चीज़ें, कोई रुकावट नहीं है।
हम्म। अच्छा। हम्म।
पश्चिम बंगाल से शादी करने वाले रविंद्र ने बताया कि हरियाणा में जिस तरह लड़कियों की संख्या कम है, उसी के चलते उनकी शादी नहीं हो पा रही थी।
मेरी मम्मी को पंद्रह साल लकवा मारे हो लिए थे, पिताजी को सात महीने हो लिए थे। अकेला रोटी बनाता था मैं। दो भाई सरकारी नौकरी में पानीपत, वहाँ खाना वो बच्चे वो पढ़ाई करते थे, मैं खाना आया मम्मी पापा के लिए करता था। पापा बोले बोले वो अगर इधर आएंगे तो बच्चे खराब हो जाएंगे, पढ़ाई नहीं करेंगे, तो फिर मामा शादी करता नहीं। तो फिर हमारी ताई गुजर गई तो उसकी सतर में कर दिया हमने। तो ये घूमने के लिए आ रही थी, घूमने के लिए आ रही थी, तो फिर यहाँ सारा परिवार इकट्ठा हो गया, बोला ले शादी कर ले। मामा ने शादी कर ली। शादी करने के बाद कोई तकलीफ मन हुई नहीं। साल में अब खोल के एक, एक ही करी थी। इसका पापा ने बोला छः महीना में आठ महीना में तेरा मर्जी कर जी कर, जब साल में अगर दो बार जाए तीन बार जाए हमारे को टेंशन नहीं किसी बात की भी।
Haryana में लड़कियों की कमी की बात किसी से छिपी नहीं है। ये बात भी जग जाहिर है कि प्रदेश के छोरों के लिए बहुओं को लाने का जुगाड़ Haryana के लोगों ने ढूंढ निकाला है। लेकिन ये इसका हल नहीं, सिर्फ सरकार ही नहीं बल्कि हमें अपने स्तर पर हल निकालना होगा। भले ही कितने सख्त कानून बन गए हों, लेकिन जब तक आधी दुनिया कहलाने वाली औरत के प्रति हमारी मानसिकता नहीं बदलेगी, तब तक समाज में परिवर्तन संभव नहीं है। FOCUS Haryana के लिए अनुज नरवाल की रिपोर्ट। तो फिलहाल इस खास पेशकश में इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।